नमस्कार दोस्तों, आज के रेट में अपन बात करेंगे Bharat Electronics share की। दोस्तों आज के रेट की अगर बात की जाए तो एक परसेंट के ऊपर की गिरावट अभी फ़िलहाल देखने को मिल रही है। अभी मैं लाइव रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, एक बज के तीस मिनट का टाइम हो रहा है। और ट्रेंड की अगर बात की जाए तो इससे पहले लगातार स्टॉक 150 के लेवल से दोस्तों डाउन ट्रेंड में था और 127 के लेवल से दोस्तों अभी लगातार स्टॉक अप ट्रेंड में है, हायर हाई पैटर्न यहाँ पर बन रहा है। तो मेरा ऐसा मानना है कि और अगर गिरावट आती है तो यहाँ पर डीप पे बाइंग का मौका बनेगा। ये जो लेवल है इससे पहले जिस लेवल के ऊपर काफ़ी दिनों तक कंसोलिडेट हुआ था 134, 135 का लेवल एक मेजर सपोर्ट का काम करेगा। जब तक इसके ऊपर है दोस्तों तब तक यहाँ से बड़ी गिरावट देखने को नहीं मिलेगी। तो अगर गिरावट आती भी है, क्योंकि इससे पहले भी 140 के लेवल से रिजेक्शन लेके बड़ी गिरावट देखने को मिली थी, तो 134, 135 तक का फॉल आ सकता है। लेकिन बड़ी तेज़ी के लिए दोस्तों 140 के ऊपर ब्रेकआउट होना इंपॉर्टेंट है। 140 के आसपास आपको फ्रेश बाइंग नहीं करनी है, चाहे तो ब्रेकआउट के साथ एंट्री बना सकते हैं। तो अगर आपने नीचे के लेवल पर खरीदारी की हुई है तो आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यहाँ पर होना चाहिए। लेकिन फ्रेश बाइंग 140 का लेवल जैसे ही ब्रेकआउट होगा उसके बाद 144 नेक्स्ट टारगेट और 150 तक के भी टारगेट उसके बाद Bharat electronic share short term में दिखा सकता है।